जिला मुख्यालय सिवनी के समीप छिंदवाड़ा रोड पर स्थित मीडवे ट्रीट के सामने शुक्रवार को एक दर्दनाक सड़क हादसा हो गया, जिसमें दो लोगों की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि एक अन्य गंभीर रूप से घायल हुआ है। घायल को जिला अस्पताल पहुंचाया गया। जानकारी के अनुसार सिवनी से छिंदवाड़ा की तरफ जाते हुए एक तेज रफ्तार बस ने बाइक सवार लोगों को टक्कर मार दी। बाइक में सवार जेतपुर खुर्द निवासी टूटू सनोड़िया, उनकी पत्नी सरोज सनोड़िया और उनका पुत्र 21 साल का रोहित सनोड़िया शादी समारोह में शामिल होने निकले थे और इस घटना में बाइक और इसमें सवार लोग बस के सामने वाले हिस्से में फंस गए। और यहां पर प्रत्यक्षदर्शी ने बताया कि बस ड्राइवर ने बस नहीं रोकी, बल्कि और तेज रफ्तार से बस को भगाने लगा। कुछ दूर तक बस में फंसी बाइक और बाइक सवारों को घसीटने के बाद में जब बस का चला पाना मुश्किल हुआ तो मजबूरन बस ड्राइवर और कंडक्टर को जब बस रोकनी पड़ी और बस के रुकते ही बस ड्राइवर और कंडक्टर मौके से फरार हो गए। बस में बैठे यात्रियों ने पुलिस और एम्बुलेंस को तत्काल खबर दी, जिसके बाद मौके पर पुलिस और एम्बुलेंस पहुंची। हालांकि तब तक दो लोग अपनी जान गंवा चुके थे। राजकुमार पांडे की रिपोर्ट।